Hello everyone, welcome back to your own academy, that is Achievers Academy. So guys, आप लोग ऑब्जेक्शंस को लेके काफ़ी कंफ्यूज होंगे। आपको पता है HTET की जो ड्राफ्ट आंसर की है वो जारी की गई है और ड्राफ्ट आंसर की का मतलब होता है कि उसके बाद आपके जो कुछ ऑब्जेक्शंस हैं वो आप लोगों को बताने होते हैं। तो पाँच से लेके सात तारीख तक आपको अपने ऑब्जेक्शंस बताने हैं, ठीक है। मतलब आज से स्टार्ट करके सात तक आपको जो भी ऑब्जेक्शन आपको लग रहा है तो आप वो बोर्ड की साइट पर जाकर अपना ऑब्जेक्शन वहाँ पर लगा सकते हैं। थाउजेंड रुपीज़ पर क्वेश्चन वहाँ पर फीस है। अब देखो, दो तीन बातें मैं कहना चाहूँगी। काफ़ी सारे बच्चे काफ़ी सारे क्वेश्चंस भेज रहे हैं कि मैम इस पे ऑब्जेक्शन है, इसमें ऑब्जेक्शन है, बिना बात के निराधार ऑब्जेक्शंस है। मेरी बात ध्यान से सुनिए। अब की बार मैं इस चीज़ को अप्रिशिएट करूँगी कि HTET की आंसर की में बहुत ब्लंडर मिस्टेक्स हैं ही नहीं, जैसा हर बार होता था, बहुत सारी मिस्टेक्स होती थी। साइकोलॉजी के सेक्शन में कहीं भी पीआरटी, TGT, PGT किसी भी क्वेश्चन में मिस्टेक नहीं है। मेरी बात को ध्यान से सुन लो। कुछ बंदे बच्चे कह रहे हैं जैसे मैम वो स्किनर वाला है, तो भाई डिस्क्रिमिनेशन विभेदीकरण पावलव की थ्योरी में होता है, तो वो आंसर बिल्कुल ठीक है, ठीक है। उस उस आंसर पे आप मत जाओ, तो वो आंसर बिल्कुल ठीक है। जब टीचर्स आंसर की मिलवाते हैं तो एक आधा क्वेश्चन इधर उधर हो जाता है ऑफिशियल में, बट आप उनको वेरीफाई करो। तो मैंने इसीलिए लेट वीडियो बनाई है, पूरा वेरीफाई करके। साइकोलॉजी में किसी भी क्वेश्चन में कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है। मान लो नंबर मतलब पढ़ाते टाइम आंसर की बताते टाइम सपोज मैंने किसी क्वेश्चन का एक आंसर बता दिया, वैसे तो मेरी की बिल्कुल ऑथेंटिक है, बट I think एक क्वेश्चन का मुझे लग रहा है, बट मैंने ये बोल के छोड़ा था कि आंसर की में ये भी हो सकता है और ये भी, तो कई बच्चे कंफ्यूज आते हैं मैम ये वाला भी तो हो सकता है, लेकिन जो आंसर की दी है बिल्कुल ऑथेंटिक है। तो साइकोलॉजी में कोई गलती नहीं है। इंग्लिश के अंदर किसी भी प्रकार की कोई गलती नहीं है। Haryana जीके में भी जो बच्चे बोल रहे थे उसको डीपली वेरीफाई करोगे तो मिस्टेक्स नहीं है। तो बेसिकली आंसर की में हिंदी, इंग्लिश और साइकोलॉजी सेक्शन की मैं कंफर्म बता रही हूँ कि हिंदी के सेक्शन में मिस्टेक्स हैं, वो आप देख लीजिए, वो आप लगा सकते हो। तो सबसे पहला PGT हिंदी में एक क्वेश्चन गलत है, सबको पता विसर्ग संधि का उदाहरण वयोवृद्ध भी है और निष्ठुर भी है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ऑब्जेक्शन किसको लगाना है। PGT में एक ही नंबर का तो ऑब्जेक्शन है, तो जिसके 89 बन रहे हैं वही ऑब्जेक्शन को लगाए, जिसके 87, 88, 86 बन रहे हैं तो मतलब क्या ही करोगे एक क्वेश्चन का ऑब्जेक्शन लगा के। तो दिमाग से सोचना कि ऑब्जेक्शन किसको लगाना चाहिए और किसको नहीं लगाना चाहिए। आपके 89 बन रहे हैं, एक नंबर कम है भाई, तो आप ऑब्जेक्शन लगाओ, बिल्कुल लगाओ, क्योंकि एक नंबर का सवाल है। लेकिन आपको पता है ये दोनों ही हैं तो इसका आंसर लगभग सबको ही मिलेगा। अब सबको का मतलब कुछ बच्चे खुश हो जाते हैं मैडम सबको ही मिलेगा, सबको या तो वो ग्रेस देंगे तो सबको लिए ही देंगे, नहीं तो जिन्होंने बी और फोर को आंसर किया है उसको दे देंगे। तो इस तरीके से आप इसको ध्यान कर सकते हो। तो PGT में बस ये एक ही क्वेश्चन है। फिर बात कर लेते हैं TGT में। TGT में TGT का जो है हिंदी का सेक्शन, उसके अंदर आपके दो क्वेश्चंस जो हैं यहाँ पर गलत हैं। TGT के हिंदी के सेक्शन के अंदर एक तो ये वाला क्वेश्चन है कि जिज्ञासा शब्द की यदि हम बात करें तो जिज्ञासा शब्द का उत्कंठा होता है, आपको पता है। अब ज्ञानेप्सा जिज्ञासा होता है या नहीं होता, I don't know really, ठीक है, मैंने गूगल भी चेकआउट किया, मुझे नहीं मिला, लेकिन भाई उत्कंठा तो हंड्रेड परसेंट जिज्ञासा होती है, ठीक है। तो इसका भी आपको ग्रेस मिल सकता है, मतलब TGT हिंदी का क्वेश्चन है ये। तो उत्कंठा तो होती है जिज्ञासा, देखो उसने जिज्ञासा का पर्यायवाची पूछा ना, इच्छा नहीं आएगा क्योंकि साइकोलॉजिकल टर्म है। तो इस क्वेश्चन का ग्रेस मिल सकता है, उन्होंने ज्ञानेप्सा दिया, मुझे नहीं पता ज्ञानेप्सा होता या नहीं होता, बट मुझे ये पता उत्कंठा जिज्ञासा जरूर होती है, मैंने आपको आंसर की में करवाया था। तो सीधी सी बात है, जिन्होंने उत्कंठा भी लगाया तो उनको इसका उत्तर मिलना चाहिए TGT वालों को, ठीक है। एक ये वाला क्वेश्चन है TGT में कि उच्चारण की दृष्टि से गै व्यंजन आपको बताना है, तो आंसर की में फोर दिया है इसका आंसर, लेकिन आंसर आएगा आपको थर्ड, क्योंकि आपको पता देखो गै कंठे भी है, अल्पप्राण भी है, लेकिन अघोष नहीं है। अघोष मैंने आपको ट्रिक से याद भी करा था, अघोष पहले दो व्यंजन अघोष होते हैं, तीसरा चौथा पांचवा सघोष होते हैं। तो क ख ग, ग तीसरा व्यंजन है। और बात आती है मैम इसका प्रूफ कहाँ से लाई, कोई दुनिया की व्याकरण उठा लो, सघोष अघोष हर जगह लिखा पड़ा है, तो इसका आंसर थ्री आना चाहिए। तो एक इसका आंसर आपको मिलेगा, बाकी कोई भी ऑब्जेक्शन वाला क्वेश्चन नहीं है। और प्रस्तर वाला मैंने आपको पहले ही बता दिया था, प्रस्तर ही होता है, ठीक है, तो वो कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। दूसरा वो जो डेफिनेशन एक साइकोलॉजी की हमारी बहस चल रही थी कि जॉन मेयर और पीटर स्लोबे वाली है या गोलमैन की, तो भाई वो गोलमैन की नहीं थी, वो पीटर स्लोबे की ही डेफिनेशन है, जो कि गोलमैन ने बुद्धि के जो फाइव टर्म बताए थे, फोर नहीं है, तो वो ठीक है डेफिनेशन, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। और तो बस यही क्वेश्चन है डाउट के अकॉर्डिंग टू मी, बाकी मुझे कोई भयंकर अब के बाद डाउट नहीं लगा। आंसर की बिल्कुल ऑथेंटिक है, एक आधा नंबर जिसका कम है वो ऑब्जेक्शन से लगाओ, अदरवाइज हज़ार रुपये वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। मान लो किसी के एटी सिक्स है, उसको भी भैम ऑब्जेक्शन लगाऊं, क्यों लगाएगा भाई तू, एक नंबर आने से कौन सा पास हो जाएगा। तो ऑब्जेक्शन वही लगाए जिसको अपना एक नंबर का डाउट है। TGT में दो नंबर है ये। और दूसरी बात, अब मान ले किसी ने ऑब्जेक्शन, कई बच्चे क्या करते हैं, मैडम मैं ऑब्जेक्शन लगा रहा हूँ, जिसने अपना तीन उत्तर लिखा है नंबर उसी को मिलेगा। किसी बच्चे ने मान लिया आंसर दो लिखा है, आंसर की में चार है, तो वो कहेगा मैडम गलत है, मैं उसको वो करता हूँ चैलेंज। अरे आप चैलेंज भी करोगे तो आपने तो तीन नहीं लगा रखा ना, तो आपको तो फिर भी नंबर नहीं मिलेगा। तो जिसने तीन उत्तर लगा रखा है वही इसको ऑब्जेक्शन लगाई, ठीक है। तो यही था मेरी तरफ से ऑब्जेक्शंस का, बाकी आप लोग देख लीजिए। फिर भी आपको कोई लगे तो आप मुझसे कंफर्मेशन ले सकते हैं, बट साइकोलॉजी के बिल्कुल ठीक है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।